Hello everyone, welcome back to my channel और आज दिस सुबा नहीं हो रही है, आज दिन भी नहीं हो आज इवनिंग हो रही है और मैं इवनिंग में अपना व्लोग स्टार्ट कर रही हूँ विकर्ज मैं पूरो दिन से आज से व्लोग कर रहे हैं, मन नहीं कर रहा है आज दिन से शूट नहीं किया है, तो अब मैं जो है शूट दोगी और मैं सोची हूँ आज कडी बनाने के लिए कडी चावल तो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ के मैं कडी कैसे बना रही हूँ और हमारे घर में जो कडी पत्ते का प्लांट जो ममी नहीं हुआ है उसमें से मैं थोड़ से कडी पत्ते लोग और फिर कडी बनाना हम स्टार्ट कर तो आप लोग देखें के मैं कडी कैसे बनाते हूँ तो अपमें से तरगा पिनाओंगी कि कड़ी बनाने से पहले थोड़ी सी चाय पी लेते हैं क्योंकि शाम हो रही है और चाय पीने का हब मानूरा थोड़ी सी फूप भी लग रही है करदी में चोटी सी तो मैंने यह बैए और उसके बाद मैंने यहां लिया है यह आंनंदा की डई यह lirए कडी बनाने के लिए इसके बाद मैंने जो रामदीर की श्टांग हींग हे क्योंकि हींग् के साथ next को टेस्ट अब बहुत इन्हेंच होके आता है इसले हमने ये भी मतलब ये भी मंगवाई है करें कड़ी बनाने के लिए कुछ इसन और ध़ी डाले उसे इसाब से जितनी मुझे बनाना था तो सबसे मैंने दही डाल लिया और बेशन ले लिया थोड़ी सी लाल मेर्च नमक टार जो हैं जिससे के एक यलो सा कलर आ जाएगा हमारी परी में तो मैं इतनी हींग ले रहे हूं आप लोक को जितना उपर सही लेगा आप उतनी ले सकते हैं बीना पानी डाले अभी दही के सा कर बाइब को जाएगा तो फिर मैं इसको पानी आगे तो यह से लुक्ता है जब आप की जो करी है वो पुच इसस वरा डावा पानी घाल बीट है इसस तरीके की हो जाए मतलब mix करते मैंने की पानी आल दिया जितना डालना था तो अब बच पकाने के से एक फिल्ग ईक कर सकते हैं अब यह मैंने जो कड़ी है वो गैस पे चड़ा दिया मेक शूर आप लोग ध्यान करकें कि आप लोग कड़ी चड़ादी के बाद उसको ऐसे घुमाते रहें नहीं तो जो कड़ी है वो नीचे बैठने लग जाएगी और एक गुबाल आने से पहले हम इसको ऐसे च कर दिया है साथ कि कर दीज गुए वो फूकर से बाहर ना आ जाय और आप लग देख सकते हैं मेरा घरमी में क्या हाल हो रहा है तो अभी जो मेरी कड़ी में उबाल आ गया एक उस जो कर दिया है, एक बाल आने के बाद आप लोग जो है कड़ी को मतलब थोड़ा सा इदर-उ हएं जो कड़ी है dura को सरी है तक हम पकॉड़ों की टियारी कर लेते रहे बडालने कई लोग पालगे भी पड़ी पggॉड़ी नेकीन में धर कि नहींौनों नहीं ज 다ये लेकिन मैं तो मैं आप कर लेंगे बिसन के अंदर थोड़े से यह को है जो पानी डाल जो खूल लिया है जो थोड़ा कम ही रखा विकर्स जो प्याज है वह भी पानी शोड़ती है तो इसलिए मैंने कम रखा है अब हम इसके पगोडे बनाएंगे मैंने और जो तेल है वो गरम कंडे के लिए रख दिया था तो अब इसके पगोडे दाना स्टार्ट करते हैं तो तड़के के लिए है मैंने लिए ये थोड़ी सी क्या होगी सुखी लाल मेर्च थड़ी पत्र हमारे जो हमने प्लांट से तोड़े हैं और प्याज लिए तड़का लगाने के लिए और हीं है और पसाले में अबस्तास बोई है जो सम नवबन के साले होते हैं तल्दी भी मुस्त पाल नवबन के सब्सक्राइब आप कें तो करें अधर नुम्म है नवबन के अधिर रिखलाश में हमारे जोआ गरें तो तो नवबन केंगे किने अधिक भी जीए हुँगि नाल मेच और जो हमारा लमक रहे गया था स्वादन सारावन वो भी इंपे डाल गोगे तो तीन सेक्ट किस्थिने पका दें जलायना निया मसाला सित पकाता है खर बस्वाद तैसा Wi-Fi तो गाइस हमारा जो कडी पकोडा है वो रेडी आपनों देख सकते हैं अब अच्छी लाइटिंग में है इसले अच्छी नहीं दिख रहे हैं लेकिन कडी अच्छा कलर भी आया है पकोडे लेगार से परफेक्क्ली कुल्ट है हमारे कर दो कडी अमारे त्यार ओचुकिया और मैं अतने जाधा था गई हूँ कि इतने नहीं है तो बैस यहां कडी बनी और बैया के लेड़ है और कडी अमारी बनके त्यार हो चुकिया चावल बन रहे हैं तो और मैंस व्लॉक को यह आंग करती को कुछ से जादा हिम्मत नहीं है मेरे गर्मी में खड़े होने के रसोले लिजब नहीं होते हैं और अगर आपको मेरे एकड़ी की एकड़ी की चावल की वीडिया वह पसंद आई यह थे प्लीज मेरे चैनल में सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कॉमेंट डाउन बिलो कि आपको मेरी कड़ी बनाने का तरीका कैसा लगा और आप लोगों का क्या तरीका कड़ी बनाने का तक के लिए प्लाइब